दोस्तों, अगर आपको भी free fire max open करने में लोडिंग प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जैसे ही आपने ओ बी थर्टी एट का अपडेट किया उसके बाद आप सभी फ्री फायर मैक्स को ओपन करने जा रहे हो तो वो आपका ओपन ही नहीं हो रहा है। यहाँ पे लोडिंग का जो ये होता है ये बढ़ ही नहीं रहा है, यहीं पे फंस चुका है। तो किस तरीके से आप अपने फ्री फायर मैक्स में से लोडिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपने गेम को खेल सकते हो, ओपन कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट वर्किंग आप सभी को ट्रिक बताने वाला हूं, जिससे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपना फ्री फायर मैक्स ओपन कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बोलना चाहूँगा। जैसे कि अभी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो अभी तक किसी ने भी वीडियो नहीं बनाया, मैं सबसे पहले बना रहा हूँ। तो इसी तरीके से कभी भी फ्री फायर मैक्स में या फिर फ्री फायर में कोई भी प्रॉब्लम आता है या फिर बी जी एम आई में आता है तो सबसे पहले मैं ही वीडियो बनाता हूं। तो आपको जो भी प्रॉब्लम आएगा आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दोगे तो आपको और कहीं बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं होगी। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट ज़रूर से करना और वीडियो को लाइक कर देना अगर पसंद आए तो, वरना मत करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं सॉल्यूशन को। सॉल्यूशन जानने से पहले हम लोगों को रीज़न इसका जानना होगा ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी ये प्रॉब्लम देखने को ना मिले। तो देखिए, इसका मेन रीज़न यही होता है, डाटा कनेक्शन की वजह से ये प्रॉब्लम आता है। इंटरनेट कनेक्शन की वजह से कि स्पीड अगर इंटरनेट कनेक्शन की स्लो है तो आपको ये प्रॉब्लम आती है। बट कई लोगों के साथ हो क्या रहा है, उनका इंटरनेट बहुत ही फास्ट है फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। सेम टू सेम मेरे साथ भी हो रहा है। तब अगर आपके साथ आ रहा है तो फिर ये आपकी गलती नहीं है, ये सर्वर के ऊपर से ही है, तो इसमें आप की कोई गलती नहीं है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि क्या है, किस तरीके से हमें प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो देखिए, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपना फ्री फायर बैक करना होगा। बैक करने के बाद free fire max sorry back करना होगा। उसके बाद आप सभी को सिंपली से यहाँ पे आपको सबसे पहले तो एरोप्लेन मोड को ऑन करना है, फिर ऑफ कर देना है। इससे क्या होगा कि एकदम से कनेक्शन जो इंटरनेट का स्पीड है वो आपको एकदम बूस्ट कर जाएगा, एकदम जीरो से हीरो पे जाएगा। तो तब ओपन करके देखना, अगर आपका इंटरनेट स्पीड की वजह से होगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो एक बार आपको अपना मोबाइल रीस्टार्ट करके देखना है। रीस्टार्ट जैसे ही कर लोगे उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा। अगर उसके बाद भी नहीं होता है तब आपको क्या करना है, सिंपली से आप सभी को यहाँ पे आना है, अपना फ्री फायर मैक्स खोजना है, यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है, ऐप इन्फो आएगा एक, उस पर क्लिक करना है, स्टोरेज यूजेज आएगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्लियर कैच कर देना। क्लियर और डाटा मत करना वरना आपका जो कपड़ा होगा, ड्रेस होगा, सारा हट जाएगा, एक्सपेंशन में पैक डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से क्लियर कैच करना है। उसके बाद से यहाँ पे अगर फोर्स स्टॉप होगा, यहाँ पे अभी देखो मैंने पहले ही कर रखा है, अगर यहाँ पे कर पाओ तो फोर्स स्टॉप भी कर लेना, मैंने पहले ही कर लिया है तो इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि मैंने पहले कर लिया, ठीक है। तो अभी इसको छोड़ते हैं क्योंकि आप भी कर लेना। इसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और अगर इसके बाद भी नहीं होता है फिर आपको क्या करना है, तब आप एक चीज़ कर सकते हो जो है वो है कि आप वीपीएन ट्राई कर सकते हो। लेकिन अभी मैं इस वीडियो में वीपीएन नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि आपको, मुझे उम्मीद है कि इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाला है। और अगर उसके बाद भी नहीं होता तो देखिए वीपीएन आप सभी ट्राई कर सकते हो। हालांकि वीपीएन करना कोई ए, सही बात नहीं होती क्योंकि इससे कई बार हमारा आईडी भी बैन हो जाता है, बट अभी आईडी बैन नहीं होगा क्योंकि सिर्फ आपको एक बार यूज़ करके लॉगिन करना है, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा। उसके बाद आप वीपीएन डिलीट कर देना। अब कई लोग पूछेंगे कौन सा वीपीएन यूज़ करें, तो आप कोई भी कर सकते हैं। एक मैं सजेस्ट कर सकता हूँ, क्या बोलते हैं, क्विक वीपीएन, वो भी बढ़िया है और, और भी बहुत सारे हैं, तो आप यूज़ कर सकते हैं। क्विक वीपीएन मैं खुद यूज़ करता हूँ कभी कभी, जब मेरा लोडिंग आता है तो मैं भी क्विक वीपीएन से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था, तो आप भी कर सकते हो। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।